सलम अलिक्म फ्रेंड्स आज हमाएं फिर्स देशक नहीं वीडियो के साथ और जो आज यह हमारा जो व्लॉग है न बोध दिनके बाद बन रहा है क्योंकि मेरा मोबायल है न दोस्तो खराब हो गया था और दोस्तो शारे शारे बैड ने ऊसे क्योंकि हम लोक कि जो फिंच्रस क की पेर ती उसमें से फीमेल ऊड़के चली गई दोस्तो और उनके सारब बच्चे भी मर गए और दोस्तो तुम लोग मतलब देख सकते हूं आपे सारा मतलब खाली-खाली साथ जिख रहा है पुरा सब इक दम यह गंदा हो गया है तो हमारे जो मूरगिया थे उनको बीमार या मतलब बहुत है दोस्तों सिफ हम लोगे जो ड्रnow ships है ऑच है मंसले अद्वर की सबसे पहले मर गाया तो तो इसका जो दूसरे टरकी है ना दोस्तों ये भी मतलब बहुत दीन हो मतलब जब से मर गया नो इसके बाद से ये भी बीमार है दोस्तों अभी तक ठीक नहीं हुआ है इसके मुपे स्वेलिंग है तो अभी हम लोग ने क्या कि इसको भी ओपन छोड़ दे मतलब फुरी ली तो सब खाली-खाली हो गया है दोस्तों और हमारे जो छोटे वुले चीक्स थे ना मैंने बोला था कि हम लोग ने लायत है नहीं अन्में से भी दोस्तों तीन चार मर गए यह आरे बीमारे आप हम लोग ने इनको साइड में रखे हैं कुछ कुछ इसमें से बहुत ज़्यादा है ब्मारे हो देखहो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं पर तो फ्रेंड हम लोगने क्या कि अभी यहाँ पे बीमारी आगी इनो मुर्ग्यों को इसलिए उसलिए हम लोगने क्या किये हमारी सारे सारे मुर्गयय ते आते हैं जो कुछ बज गये हम लो ने उनको सफ़ों किये हैं तो आप rug लोगों को दिखाता हूं तो चलो देखते अभी मैं आपको दिखाता हूं तो हम लोग ने इदर यह केज बनाए फ्रेंड्स यह आप फिशिंग नेट है इसका हम लोग ने पूरा पैक कर गए आप बनाए हम लोग ने तो आप हमारे जितने भी जो देशी मुर्गी और मुर्गे है ना जो हम लोग के जो हों परी छोटे बच्चे थे वो और जो बड़े मुर्गिया थे वो सब इसर अंदर है मैं अभी आप लोग का अंदर जाके लिखाता हूं तो हम लोग के यह रहे हैं पर छोटे चिक्स यह ले माशाललह बहुत बड़े हुए यह जो साथ थे पुरे टोटल इसमें गंजी मुर्गी भी है यह सब माशाललह है अच्छे से यह ब्लैक वुला मुर्गा बीमार हो गया तो लेकिन हम लोग ने इसको दवा पानी किया दोस्तों तो यह ठीक हो गया इसके कुछ तो पाउं को कि यह भी बीमार हो गई ते लेकिन यह बज गई जो हम लोग की वह जो बैच थी ना जो मतलब वह दो मुर्गिया और वह वाइट कलर का मुर्गा वह तीनों के तीनों मतलब मर गए तो बहुत बूरा लग रहा है और अब यहां पर माशाललह मतलब अच्छे से है अभी और मुर्गी ने अंडा भी दिये मत्ती में यह देखो दोस्तों यह जो ब्लैक वली मुर्गी है ना इसने दिये यह मतलब बोट टाम से यह अंडा देने का बन की थी आज इसने बहुत दिन के बाद दिये माशाललह तो अभी यह आपर सारके सारे ठीक है दूआ करो फ्रेंड्स अधर बन कर देते रात में दोस्तों और एक गूड्नी उस भी है हमारी जो गीस की पेर तीना वह अभी अंडे देना चालू कर दिये उसने फीमेल ने आप लोग देख सकते हो वापे घूमरी हो वापे पानी में गई है अभी अपने इससे पानी में जाते है और कुछ से वा अंडे दी है एक दिन गैप लेकर दुसरे दिन अंडा देती है और माशालला अंडा बुद बड़ा है मैं आपको अंडा भी दिखाता हूं दिशका अभी वह जबी कुड़ा को जाएंगी ने तो हम लोग उसको अंडे पर बिटाएंगे दोस्तों है आप लोग देख सकते हो कितना ओध दूर चली गए वहाप पर है कि अपना की प्रेंट्स तो यह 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 आपर अंडे हम लोग ने रखे है यहाँ पर अंडे शारे अंड़ करते दोस्तों यह हम लोग के जो देशी ची मतलब मुर्गया ना उनका अंडा ही है तो यह इसकी की साइज देखो दोस्तों की आटा जो है ना उसकी साइज देखो आप लोग वह बहुत बड़ा अंडा इसका और हम लोग के सादे जो डक्स है न यह उनके यह लें अंडे हुआ अपकी देख सकते हो गीस का अंडा कितना बढ़ा है दोस्तों और यह चोटा होला मुर्गी का है तो दोस्तों अभी इसने अंडा मतलब देने के स्टार्ट किये मतलब चार अंडा भी हो गए इनके गीश के अभी हम लोग क्या करेंगे यह अंडा कुड़क भी ना तो फिर हम लोग उसको बिटाएंगे इंशाल्ला और यह जो छोटे यह ड मैंने मुर्गी के नीचे बिटाया हूं मैं आप लोगों को दिखाता हूं भी दोस्तों तो हमारी जो मुर्गी है हो यहांपे माइना उसको बिटाया हूं डूस-के अंडो पे तो यहांपर हम लोग के जог path अब नहीं है मैं आचे अ हम लोगी को बिटाया हूं तो आहाप तो यहां पर हम लोग के जो पहले क्वाइल्स थे प्रेंड्स जो कि अभी नहीं है मैं अभी दिखा था आपको यहां पर हमाइने मुर्गियों को बिटाया हूं दोस्तो आप लोग देख सकते हो यह दो आप पर बैटी हो माशाला है हम लोग की जो फाइटर क्रोश मुर्गी है न दोस्तो उसको मैंने बिटाया हूं अंडो पर दोस्तो टोटल दस अंडे है टोटल 14 अंडे थे दोस्तो उसमें से 4 खराब हो गया हम लोग ने चेक किये थे तो अभी दस अंडे है तो इंशालला मैं आप लोग को भी दिखाऊंगा तो यह हम लोग की मुर्गी आप बैटी आराम से माशाला शुबा के डाने को इसको हम लोग रोज शुबा में मतलब छोड़ देते है खाना खाने को आप भार आके थोड़ा भूम लेती है फिर से अंदर जाक इसके बच्चे है डक्स के तो मैं आप लोग दिखाऊंगा अभी इसको ज्यादा डिस्टप नहीं करते है अभी इसको हम लोग छोड़ देते हैं आके ला कि दोस्तों तो हमारी जीष की पयर आभी तक पानी में नहार ही है यह देखो अभी यह पर वापस आ गई है बाद में से यहां पर वो भूम रही थी इदर उदर तो फेंड्स यह थी आच कि हमारी वीडियो उमीद करते हैं आपको पसंद आएंगी दोस्तों वीडियो अग मिलते हैं अगली वीडियो में अल्लाहाफिस